जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं majorly right. दोस्तों, 20 जनवरी 1945 में पौड़ी गढ़वाल के एक छोटे से गांव में एक घर में एक लड़का पैदा हुआ। लोगों ने खुशियां मनाई, घर में बेटा पैदा हुआ है, और लोगों ने ये दुआएं भी करी, ये कामना भी करी, ये प्रार्थना भी करी कि आगे चल के वो लड़का देश का नाम रोशन करेगा। दोस्तों, वो छोटा सा लड़का बाद में जाके इंटेलिजेंस ब्यूरो का डायरेक्टर बना और आज की तारीख में वो भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं श्री अजीत डोभाल कीर्ति चक्र की। दोस्तों, उनकी कहानी अगर आप सुनेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कोई फिल्म चल रही है। आज मैं उनकी एक आध कहानी भी आपको सुनाऊंगा। मैं आपको यह भी बताऊंगा कि उन्होंने ऐसा क्या-क्या करा कि वो लेजेंड बन गए और, और उन्होंने ऐसी, ऐसे ऐसे कारनामे करे, मतलब आप सोच नहीं सकते कि कोई एक इंसान अपने आप को इतने ज्यादा एक्सट्रीम खतरे में डाल सकता है। ना उसके पास हथियार, सामने आतंकवादी खड़े हैं, आतंकवादी पहचान गए कि ये कौन है, पहचान गए, उसके बाद भी सिर्फ अपना तेज दिमाग इस्तेमाल करके, अपनी चाणक्य नीति इस्तेमाल करके उनको पछाड़ना, वहां से चुपचाप निकल जाना और अपने मिशन को सक्सेसफुल करना। ये कहानी कुछ, अ, उस, उस जेम्स बॉन्ड जैसी नहीं है जिसमें गोलियां चलती हैं और बम फूटते हैं। ये दिमाग की कहानी है दोस्तों, ये चेस की कहानी है, ये कहानी है शतरंज की। ये कहानी है एक ऐसे इंसान की जिसने अपना दिमाग इस्तेमाल करके हर समय, जिसको कहते हैं ना भारत को गुड न्यूज दी, हर समय अच्छा समाचार दिया भारत को और भारत की जीत का परचम हर समय लहराया। दोस्तों, 1968 बैच, Kerala cadre, IPS officer. कुछ ही साल के बाद इनको लगा कि नहीं, मुझे इंटेलिजेंस ब्यूरो जाना चाहिए, और जो टॉप के IPS ऑफिसर थे उस जमाने में, वो इंटेलिजेंस ब्यूरो उनको ऑफर करता था कि आप आइए और IB ज्वाइन करिए। इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है दोस्तों, वो ज़्यादातर डोमेस्टिक ऑपरेशंस करता है, यानी कि भारत के अंदर ऑपरेशंस करता है इंटेलिजेंस ब्यूरो। लेकिन कुछ उसके ऑपरेशंस बाहर भी होते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से ऑपरेशंस में अजीत डोभाल साहब शामिल थे। आपको आईसी 814 की याद है दोस्तों? वो आईसी 814 जो मौलाना मसूद अजहर, जो जैश ए मोहम्मद का लीडर है, उसको छुड़ाने के लिए आईसी 814 को पाकिस्तानियों ने हाईजैक कर लिया था। ये फ्लाइट उड़ी, काठमांडू से आई, दिल्ली से आई, अमृतसर से गई, लाहौर से पहुंची कंधार। अब भारतीय सरकार की मजबूरी थी कि उनको छोड़ना। हाँ, बाद में डोभाल साहब ही ने इसको बोला कि डिप्लोमेटिकली हम लोग फेल हुए हैं, लेकिन बात फेलियर और सक्सेस की नहीं है। आप सोचिए कि 150 से ज्यादा भारतीय एक जहाज में बैठे हैं, उस जहाज को घेर दिया तालिबान ने और तालिबान के पीछे खड़ा है आईएसआई।
उस सूरत में यहां से एक बहुत छोटी सी टीम जाती है जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों को साथ लेके अपने, और कंधार में उतरती है ये टीम। उस जमाने में श्री जसवंत सिंह जी वो भी उस प्लेन में गए थे और उस प्लेन में एक और बंदा गया था, चुपचाप बैठा कोने में, ना किसी से ज्यादा बातचीत, ना किसी से मिलना जुलना, चुपचाप सोच के क्या मेरा प्लान है, मुझे क्या करना है और किस तरीके से इस प्लान को संभव करना है। वो थे अजीत डोभाल। दोस्तों, फ्लाइट उतरती है कंधार में और वहां पे सारे के सारे तालिबान वाले सराउंड कर लेते हैं, जो बड़ी बड़ी मशीन गनें लेकर और रॉकेट लेकर अपनी जीपों के ऊपर, और उनके पीछे कुछ सादी वर्दी में लोग खड़े हैं। वो कौन है? वो हैं आईएसआई वाले। तो हमारे जितने भी पैसेंजर हैं सब वहां पे हाईजैक्ड। एक पैसेंजर को आतंकवादी मार देते हैं। दूसरे जहाज में इंडियन टीम जाती है मौलाना मसूद अजहर को लेकर। अच्छा, इसकी बड़ी तनकीद करी गई, बड़े लोगों ने बोला क्यों करा, क्यों करा, इंडिया झुक गया। नहीं, इंडिया क्या करता उस वक्त, आप बताइए क्या करते आप? जब आपके डेढ़ सौ लोग एक ऐसी जगह, उनके परिजनों ने दिल्ली में तो आग लगा दी थी, प्रधानमंत्री निवास के सामने लोग बैठ गए, बोला कि नहीं उनको छुड़ा के लाइए, छुड़ा के लाइए। फिर ये देखा कि भाई हम क्या कर सकते हैं, हमें अपने लोग तो छुड़वा के लाने हैं। और ये हर एक देश करता है दोस्तों, ये अमेरिका भी करता है, इजराइल भी करता है। आपको पता है कई साल पहले एक इजराइल का फौजी, एक इजराइल का फौजी हमास ने पकड़ लिया था, सिर्फ एक। इजराइल ने उस एक फौजी को वापस लाने के लिए एक हजार से ज्यादा, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, उस एक फौजी को छुड़ाने के लिए एक हजार से ज्यादा फिलिस्तीनी छोड़ दिए जो जेल में थे, छोड़ दिए। उन्होंने बोला अपने भाई को नहीं छोड़ेंगे, चाहे उसके लिए कुछ भी हमें करना पड़े। दाम चुकाने वाली बात, आपको दाम चुकाना पड़ता है, कोई चीज मुफ्त में नहीं मिलती, दाम चुकाना पड़ता है। तो दोस्तों ये स्टोरी थी अजीत डोभाल साहब के ऑपरेशन की, किस तरीके से उन्होंने कन्विंस करा तालिबान को कि छोड़ दो। उनका ये कहना है कि अगर वहां पे आईएसआई और पाकिस्तानी आर्मी नहीं होती तो हम और भी कुछ अच्छा कर सकते थे वहां पे, और ज्यादा हमें सक्सेस मिल सकता था। ये सारा का सारा जो ऑपरेशन था आईसी एट वन फोर का, ये आईएसआई ने करवाया था तालिबान के थ्रू दोस्तों। अच्छा, एक और बड़ी बढ़िया कहानी है इनकी, जिस तरीके से ये गए जब ऑपरेशन ब्लैक थंडर हुआ, एक तो ब्लू स्टार हो गया पहले, फिर ब्लैक थंडर हुआ। ब्लैक थंडर में इन्होंने पूरी इंफॉर्मेशन ली, ये घुसे अंदर परिसर में, इन्होंने पूरी इंफॉर्मेशन दी वहां पे कहां पे आतंकवादी है। आतंकवादियों ने पहचान लिया इनको, आतंकवादियों ने पहचान लिया। इन्होंने चुपचाप आतंकवादियों को एक बात बोली, बोला कि हाँ मैं वही हूं अजीत डोभाल, मैं वही हूं इंटेलिजेंस ब्यूरो वाला, तुमने मुझे ठीक पहचाना, लेकिन क्या तुम्हें एक बात पता है? उन्होंने बोला नहीं, क्या है बताओ। तो उन्होंने बोला बात यह है कि मैं असल में एक आईएसआई का एजेंट हूं और मैं यहां पे तुम्हारी मदद करने आया हूं।
मैं असली में ऐसा एक आदमी हूं। उन्होंने इतने कन्विंसिंगली बोला, इतना उन्होंने कॉन्फिडेंटली बोला कि खालिस्तानी कन्विंस हो गए। खालिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाया। Operation Black Thunder was a resounding success. NSG उस ऑपरेशन में इन्वॉल्व थी, ब्लैक कैट कमांडोज उसमें इन्वॉल्व थे दोस्तों, और ठंडा हो गया बिल्कुल। और एक और आपको कहानी सुनाता हूं, बड़ी बढ़िया। पाकिस्तान में सात साल ये रहे, बिल्कुल सात साल ये रहे बहरूपिया की तरह भेस बदल के, अपना नाम कुछ कर दिया, नमाज पढ़ना सीखा, अपने आप को बिल्कुल उन्होंने जो लोकल मुस्लिम है वहां के उनके वेशभूषा में ढाल के अपने आप को वहां पे इन्होंने ऑपरेशन करे डोभाल साहब ने। रिक्शा चलाते थे ये पाकिस्तान में, और आप सोच लीजिए IPS ऑफिसर पाकिस्तान में चुपचाप रिक्शा चला रहा है, किसी को कुछ नहीं पता है कौन है। एक दिन ये मस्जिद गए, मस्जिद के आगे इन्होंने अपना रिक्शा रोका और ये मस्जिद गए नमाज पढ़ने के लिए। अजीत डोभाल साहब जब वापस आए तो वहां पे एक बूढ़ा इनको मिला। बूढ़े की ऐसी दाढ़ी, सफेद दाढ़ी, अपनी नमाजी टोपी पहना हुआ बूढ़ा वहां पे बैठा। तो ऐसे करके बुलाता है, इधर आओ बेटा, इधर आओ। तो जाते हैं उसके पास, कह रहे जी बताइए। तो उसकी तरफ ध्यान से देखते हैं और कहते हैं कि बेटा तुम हिंदू हो। अब डोभाल साहब को लगा कि यार अब क्या बोला जाए, ये तो सबके सामने बोल रहा है तुम हिंदू हो। मतलब लोग नहीं थे आसपास, ये दोनों अकेले थे, लेकिन बुजुर्ग ने इनके मुंह पे बोल दिया कि तुम हिंदू हो। इन्होंने साफ मना कर दिया। इन्होंने बोला मैं हिंदू हूं ही नहीं, मैं तो मुसलमान हूं, मैं पाकिस्तानी हूं, मैं पैदा यहाँ पे हुआ, यहाँ पे हुआ, मैं तो कह रहा नहीं तुम हिंदू हो। तो फिर उन्होंने पूछा आप ऐसा कैसे कह सकते हैं कि मैं हिंदू हूं? तो उसने बोला कि बेटा तुम्हारे कान छिदे हुए हैं, जो तुम्हारे कान छिदे हुए हैं वो पूरी तरीके से छेद भर नहीं पाए, और मुसलमान कान नहीं छेदते, यहाँ वाले कम से कम हिंदू छेदते हैं, तुम हिंदू हो। फिर वो डोभाल साहब को अपने घर ले गया, कहीं गली वली में ऊपर जाके उसका घर था। उसने बैठाया उनको, फिर अंदर वाले कमरे में ले गया। अंदर वाले कमरे में एक अलमारी थी, अलमारी चाबी से खोली। जब अलमारी का दरवाज़ा खोला तो डोभाल साहब ने अंदर क्या देखा कि देवी देवताओं की मूर्ति लगी है। दोस्तों ये ऐसी ऐसी एडवेंचर हैं कि अगर इसके ऊपर कोई फिल्म बनाए ना तो दर्जनों भर फिल्म बन जाए। किसी दिन मैं आपको कहानी सुनाऊंगा किस तरीके से प्लान बनाया था दाऊद इब्राहिम को मारने का, और किस तरीके से एक जो बंदा था, जो शूटर था, जिसको दाऊद को मारना था, उसने गलती से फ़ोन कर लिया, उसका फ़ोन टैप हो रहा था, किस तरीके से महाराष्ट्र पुलिस को पता लग गया, और कुछ क्योंकि सीक्रेट ऑपरेशन था, और मामला बिल्कुल बिगड़ गया दोस्तों उस वक्त। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि किस तरीके से हमारे हमारे देश में ऐसे ऐसे लोग हैं जो कि कभी सुर्खियों में नहीं रहते। डोभाल साहब को तो सोशल मीडिया में ये वो दुनिया भर की चीज़ें बना के मेन स्ट्रीम मीडिया में, डोभाल साहब खुद तो ज़्यादा बोलना पसंद नहीं करते, चुपचाप रहते हैं, कोने में बैठे रहेंगे, ज़्यादा कभी कुछ किसी से बातचीत नहीं, कुछ नहीं, बोलते ही नहीं था, बहुत कम नाप तोल के, नाप तोल के उनके वर्ड्स रहते हैं। उनके इंटरव्यूज़ भी आपने जब से वो NSA बने हैं, आपने उनके ना के बराबर इंटरव्यू दिए। एक ANI को दिया था, आपको ना के बराबर इंटरव्यूज़ उनके मिलेंगे, ना के बराबर। वो कभी फोर फ्रंट पे आते ही नहीं, क्योंकि यही एक सच्चे और अच्छे जासूस की फितरत है। जासूस कभी सुर्खियां नहीं बटोरता। कई कई ऐसे उन्होंने काम करे हैं जिसका सरकार को जानबूझ के श्रेय किसी और को देना पड़ा, जानबूझ के, क्योंकि ये रिवील नहीं करना चाहते थे कि डोभाल साहब ने ऑपरेशन कराया। दोस्तों, अगर मैं उनकी जीवनी के बारे में बात करूं ना तो मैं बात करता चला जाऊं, करता चला जाऊंगा, दो तीन घंटे का प्रोग्राम हो जाएगा ये majorly right का। लेकिन नहीं, हम आज नहीं करेंगे, किसी और दिन आपको विस्तार पूर्वक बताएंगे उन्होंने कौन-कौन से कारनामे अंजाम किए थे। तो दोस्तों, आखिरी में मैं, अ, दर्शकों की तरफ से और अपनी पूरी टीम जो यहाँ पे हमारी टीम है उसकी तरफ से भारत के, जिनको कहते हैं ना भारत का जेम्स बॉन्ड, भारत का चाणक्य, भारत का अल्टीमेट स्पाई, उनको ये कहना चाहता हूं कि सर, जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। प्रभु श्री राम आपको एक हज़ार साल की उम्र दें कि आप इसी प्रकार मां भारती की सेवा करते रहें और हमारा प्रोत्साहन बनाते रहें, and that you continue to be a role model for all the youth of India. आखिरी में दोस्तों, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आपको भी क्या इनके किसी ऑपरेशन के बारे में जानकारी है? अगर है तो कमेंट्स में लिखिए। सोचिए कौन कौन है। मैंने तो बिल्कुल पॉइंट वन परसेंट भी मैंने कवर नहीं करा अपने वीडियो में, पॉइंट वन परसेंट। ये एक पूरा सागर है, पूरी गंगा जी बह रही है ये ऑपरेशंस की। अगर आपको पता है तो लिखिए कमेंट्स में।